नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। इस सेशन के अंदर साथियों, हाल ही के अंदर Rpsc के द्वारा कृषि अधिकारी की जो भर्ती जारी कर दी गई है उस पर अपने चर्चा करेंगे, किस प्रकार से आवेदन किए जा सकते हैं और इसके अंदर कुल कितने पद हैं, एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, पूरी जानकारी साथियों मैं आपके साथ कम समय में शेयर करूंगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसे जरूर शेयर कीजिएगा। तो शुरुआत करेंगे साथियों, हाल ही के अंदर साथियों यानी कल शाम को साथियों Rpsc के द्वारा है जो Rpsc के द्वारा एग्रीकल्चर ऑफिसर का विज्ञापन जारी कर दिया गया है। इसके अंदर बताया गया है कि आयोग कृषि विभाग के राजस्थान कृषि सेवा नियम 1960 के अंतर्गत कृषि अधिकारी के कुल 25 पदों पर साथियों है जो विज्ञापन जारी किया गया है। कितने पदों पर? 25 पदों पर विज्ञापन जारी कर दिया गया है। इसमें बताया है कि विभाग है जो इसके अंदर साथियों पदों की संख्या को बढ़ा भी सकता है और कम भी कर सकता है, यानी फिलहाल साथियों 25 पदों पर विज्ञापन जारी कर दिया गया है। अब साथियों इसके अंदर जो महत्वपूर्ण चीजें हैं वो अपने बात करेंगे कि इसकी क्या प्रक्रिया रहेगी इसके अंदर और किस प्रकार से इसका आवेदन किया जा सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों कि इसके लिए जो शैक्षणिक योग्यता है वो क्या रखी गई है। तो शैक्षणिक योग्यता इसके अंदर साथियों एमएससी एग्रीकल्चर और एमएससी हॉर्टिकल्चर के अंदर आपके पास है तो आप इसके लिए योग्य रहेंगे। यानी शैक्षणिक योग्यता एमएससी एग्रीकल्चर और एमएससी इन हॉर्टिकल्चर के अंदर आपके पास है तो आप इसके लिए योग्य रहेंगे। इसके अलावा साथियों working knowledge of Hindi written in Devanagari, यानी अपने जो राजस्थान के अंदर देवनागरी साथियों जो अपने करते हैं हिंदी का ज्ञान होना चाहिए और अपने जो देवनागरी लिपि है उसके बारे में पता होना चाहिए। इस प्रकार का इसके अंदर बताया गया है। इसके अंदर बताया गया है कि आपको ऑनलाइन करना होगा और जो भी आप जानकारी भरेंगे वो सही होनी चाहिए, इस प्रकार बताया गया है। इसके अलावा साथियों आपको जो वेतन मिलेगा वो पे मैट्रिक्स लेवल 14 के तहत मिलेगा। कितने? 14 के तहत मिलेगा। और ये शुरू कितने से होगा? ये मैट्रिक्स लेवल कौन सा हो जाएगा? चौपन सौ ग्रेड पे हो जाएगा इसका, यानी ग्रेड पे कितना है? चौपन सौ है। मैट्रिक्स लेवल 14 के तहत आपको इसके अंदर वेतन मिलेगा। आयु सीमा साथियों इसके अंदर बताया गया है कि दिनांक 1/2/2025 को न्यूनतम 20 वर्ष व अधिकतम 40 वर्ष से कम होनी चाहिए, यानी न्यूनतम साथियों 20 वर्ष और अधिकतम है जो 40 वर्ष होनी चाहिए 1/1/2025 को।
इसके अलावा साथियों इसके अंदर देखें तो राजस्थान विज्ञप्ति पदों के अनुरूप अभ्यर्थियों को वर्ग एवं अन्य विशेष श्रेणियाँ है, जिसके अंदर साथियों पाँच वर्ष की जो विशेष छूट दी गई है, राजस्थान राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग व आर्थिक रूप से जो कमज़ोर वर्ग हैं, उनको साथियों पाँच वर्ष का छूट दिया गया है। राजस्थान की अनुसूचित जाति अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग व आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग की महिलाओं के लिए यह जो दस वर्ष छूट रहेगी। और साथियों सामान्य अनारक्षित वर्ग की महिलाएँ हैं, उनके लिए पाँच वर्ष की छूट है जो दी गई है। इस प्रकार के इसके अंदर जानकारी दी गई है। और इसके अलावा साथियों, जो चयन प्रक्रिया है, चयन लिखित परीक्षा के माध्यम से किया जाएगा। इसके अंदर बताया गया है कि जो चयन होगा, वो साथियों लिखित परीक्षा के आधार पर होगा। और इसके अलावा परीक्षा का समय व स्थान है जो यथासूचित आपको बता दिया जाएगा। यानी जिस समय Rpsc परीक्षा का आयोजन कराएगा, उससे पहले आपको जानकारी दे दी जाएगी। आवेदन की जो प्रक्रिया है, वो कब शुरू होगी? तो साथियों, आवेदन की जो प्रक्रिया है, वो अपने साथियों सात मार्च सात मार्च से शुरू होगी और कब तक है? पाँच अप्रैल तक आवेदन आप इसके अंदर कर सकेंगे। सात मार्च से लेकर पाँच अप्रैल तक आप इसके अंदर आवेदन कर पाएँगे। आवेदन की प्रक्रिया साथियों आपको Rpsc पर जाकर दिए गए निर्देशानुसार कर सकते हैं। इसके अलावा साथियों, आपको ऑनलाइन आवेदन करने के लिए एसएसओ पर जाना होगा। अप्लाई ऑनलाइन लिंक आयोग की वेबसाइट या एसएसओ पोर्टल पर है। आप एसएसओ पोर्टल पर जाओगे तो वहाँ पर साथियों आपको पूछा जाएगा, यानी वन टाइम ओटीआर करना होगा। आपको पता है कि साथियों एक बार अपने ओटीआर कर लेते हैं, यानी वन टाइम रजिस्ट्रेशन पर आप कर लेते हैं तो इसके बाद कौन सी भी परीक्षा हो उसका आपको आवेदन शुल्क नहीं देना होता। तो इसके अंदर बताया गया है कि आगे की जो परीक्षा होती है साथियों, कौन सा भी अगर आप फॉर्म भरोगे तो इसके अंदर आप निःशुल्क आवेदन कर पाओगे, यानी एसएसओ पर जाकर आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन कराना होगा। उसके बाद साथियों आप अपना है जो फॉर्म है कंप्लीट कर पाएँगे। ये इसके अंदर बताया गया है। वो पूरी जानकारी वन ओटीआर होगा, उसमें आपकी जो दसवीं की योग्यता है, बारहवीं की है, ग्रेजुएशन की है, एमएससी आपने किसके अंदर कर रखी है, कब कर रखी है, वो सारी जानकारी उसके अंदर आपको भरना होगा। इसके अलावा साथियों इसके अंदर बताया गया है कि अगर कोई आवेदन करने के बाद उसके अंदर संशोधन कराना चाहता है तो साथियों आवेदन पत्र की अंतिम दिनांक के पश्चात 10 दिवस का साथियों उसको समय दिया जाएगा और जो आवेदन है संशोधित करते हैं उसके लिए उसको पाँच सौ रुपये का शुल्क देना पड़ेगा।
इसके अलावा साथियों, इसका जो अपने वन टाइम रजिस्ट्रेशन कराएँगे, उसके शुल्क की बात करें तो साथियों, जनरल के लिए छह सौ रुपये रहेगा, पिछड़ा वर्ग व अति पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों के लिए छह सौ रुपये रहेगा। आरक्षित वर्ग, अनुसूचित जाति अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग, नॉन क्रीमिलियर, अति पिछड़ा वर्ग के लिए चार सौ रुपये रहेगा और दिव्यांगजन के लिए भी साथियों चार सौ रुपये रहेगा। यानी ओटीआर आपको करवाना चाहिए साथियों। वन टाइम रजिस्ट्रेशन कराने के बाद कितनी भी भर्ती आएगी राजस्थान में तो आप उसके लिए निःशुल्क आवेदन कर पाएँगे, ये इसमें बताया गया है। अब साथियों इसके एग्जाम पैटर्न पर बात करें तो साथियों दो पेपर इसके अंदर होंगे। टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन इसके अंदर आपसे पूछे जाएँगे दो पेपर के अंदर। पहला जो पेपर होगा उसमें जनरल नॉलेज ऑफ राजस्थान के 40 क्वेश्चन पूछे जाएँगे, वो 40 नंबरों के रहेंगे। और साथियों जो पार्ट, अच्छा पार्ट एक होगा उसके अंदर साथियों 40 क्वेश्चन पूछे जाएँगे, 40 नंबरों के रहेंगे। और पार्ट बी है उसके अंदर साथियों जो आपका सब्जेक्ट है उसके 110 क्वेश्चन पूछे जाएँगे, वो 110 नंबरों के रहेंगे। टोटल 150 क्वेश्चन होंगे और वो 150 नंबरों के रहेंगे। यानी एक पेपर होगा साथियों उसके अंदर पार्ट ए और वह बी होगा। ए पार्ट के अंदर राजस्थान जीके के 40 क्वेश्चन होंगे, बाकी जो आपका सब्जेक्ट है उसके 110 क्वेश्चन पूछे जाएँगे। वन थर्ड इसके अंदर साथियों क्या है, नेगेटिव मार्किंग रहेगी। ये जानकारी साथियों इसके लिए इंपॉर्टेंट थी, इसमें मैंने आपको बता दिया। यानी आप अगर आवेदन करना चाहते हैं तो इस प्रकार इसके अंदर आवेदन है जो कर पाएँगे। यानी साथियों सीधा का सीधा कंसेप्ट है कि एक बार आपको ओटीआर कराना होगा, एसएसओ पर जाकर वहां पर अपनी सारी जो जानकारी है वो भरनी होगी। उसके बाद जो भी राजस्थान के अंदर साथियों भर्ती आएगी उसके अंदर आप आसानी से आवेदन कर पाएंगे। इसकी आवेदन की प्रक्रिया बता दी मैंने, छूट बता दी, शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगी वो जानकारी साझा कर दी, आप किस प्रकार आवेदन कर पाएंगे वो जानकारी है जो साझा कर दी। दी गई जानकारी आपको पसंद आई है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। एग्जाम पैटर्न साथियों जो इंपॉर्टेंट होता है वो भी मैंने जो ऑफिशियल Rpsc का विज्ञापन जारी हुआ है उसके अंदर जो बताया गया है उस पर उससे जानकारी साझा कर दी है। सेशन पसंद आया है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद साथियों, जुड़े रहिएगा Infusion Notes से। इसी प्रकार जो भी भर्ती आएगी उसकी तुरंत जानकारी आपके साथ मैं साझा कर दूंगा। धन्यवाद साथियों।